हेलो एब्रिवान हेर इस रमन शर्मा एजन आइल्स ट्रेनर ते अज दी जो मैं वीडियो तानों बनौन लगया इस्पेशली आइल्स स्टुडेंट इस स्पीकिंग मड्यूल दा जड़ा टास्क टू है क्यू कार्ड मैं क्यू कार्ड देली स्पेशल एक वीडियो त्यार कर जिड़े बच्चे नूँ प्राबलम हों दिये के एक्जाम दे वेच क्यू कर्ड नूँ वन मिनिट दे विच किस तरीके नन प्रिफेर करिये अज मैं टेप्स रिक्स दसंगा एक क्यू कर नूँ बनोन दाएक वे दसंगा ते जिडियो मिस्टेक सु बच्चे कर देया उन ना करन में उदा वीकता नो एक सल्यूशन देऊंगा तो विदाउट वेस्टिंग टाइम ता नो मैं स्क्रीन देऊट एक शो किता है क्यों कर्ड जो दा नेम है डेस्क्राइब जर्नी देट यू एंज्वाइड ता टू भी वेरी ओनेस्ट जदो अपने पता लगया एंज्वाइड वर्ड दिता हो है अपने अकोली एंज्वाइड मतलब के सेकेंड पॉंप एक गलते आनल सुन लियों कदे भी जैपा कोई भी बुक नू रीड करके आप तुसी copy paste कर रहे हो तो ट्राए करो अपने वियूस देन दा ट्राए करो कि तुसी किस तरीके न एक स्टोरी नो create कर सक देऊ जै मैसाफ शब्द ते सौखी पाश अच गल करा डा सो क्यूकर्ट देविच हो जा अपनों प्रेजेंट जा फ्यूचर देविच बोलने में दिया अज दा जो क्यूकर्ड है जिवे डिस्क्राइब जर्नी देट यू एंज्वाएड सेकेंड फॉर्म है ता बच्छे नों पता लगे के पास्ट चे बोलने बहुत सारी क्यूकर्ड हों देया डिस्कॉराइब टाइम देट यू फेल्ट हैपी फील्दा फेल्ट हो गया जित्थे के वी वह भी सेकेंड फॉर्म ता नों देखनों मिलेगी ज्यादा तुसी उसनों नहीं लिख सकते हैं तो इस करके किया अज मैं तनों क्यूकर्ड बनावना भी स्खाऊंगा कि आपका किस चीज़ा नों लिखना है कि नहीं किडे में चीज़ा ने जिरे थू आपका क्यूकर्ड दे विच्छों ओवर फॉर आउट व्फफ़ बेंड ले सकते हैं क्यूकि जिटा आपना टेस्ट होनुद है और ऊवरान नाइन बेंड है ये थे थ्री टास्क ने टास्क वण इंट्रोडक्शन है वग जोदे टू बेंड है टास्क तू क्यूकर्ड है वधे फोर बेंड है तर्चे जिटा बॉलेट पॉइंट की की ने अपने पुझे, सब तो पहले बॉलेट पॉइंट है, when ते where, आपनों फता होना चाहिए कि जदो अपने तो when पुझेया, ता कदू, ते where पुझेया, ता केडी जगा, धुझा बॉलेट पॉइंट की है, with whom did you go, तुसी की दे नाल गए, पहला ब क्यूकर्ड एस तरीके ना मिले तक kindly ना दिना तुसी की करनेगा तानों जड़ा पेपर मिलेगा उस ते तुसी क्यूकर्ड नो एस तरीके ना डिजाइन कर सकते होगी एक्जामपल जड़ो इनो लिखने दे लिए तो नो फाइव सेकेंड दा भी टाइम नी लगना चाहिएदा मिट दे विच जो क्यूकर्ड होदा तुसी मेंशन कर दो जवे इथे मिने जर्नी है मैं जर्नी नो मेंशन करता उस तो बाद चार बुलिट पंडे में इनो फोर एरो उस तरीके ना करता ते कैंडली किते डिजाइन बनाओ दे चकर चना रहे जिए विए एरो एम नी होना जाहिएद है तो सीक जस्ट लाइन भी खिट सकते हो सबतो पहला when and where तुझा with whom तीजा what did you do ते चौथा how did you feel उन्हें के गलतियान रिखियो कोई कोई बुलेट पंडे में होना है जीदे होते आप जस्ट 10 to 15 सेकंड ही बोल सकते हैं तो सी स्टोरी नो सबतो पहले ट्राय करो कि ताड़ी रियल लाइफ नाल जुड़ी होए क्योंकि जदो रियल लाइफ नाल जुड़ी होई कोई गल होंदी है ता आप अप पॉल दे नहींगे ता आप उन्हों बहुत लंबा लेके जा सकते हैं पर सम्टाइम की होंदेगा कि कई वर आपनों वो स्टोरी अपनी लाइफ नाल नहीं भी जुड़ी होंदी ता आपनों एक एमेजिनेशन एक एमेजिनरी स्टोरी क्रिएट करनी पहेगी रादे टो किया अपने एक एमेजिनर नों एक एदे बारे नहीं पता तो टॉपिक नों शुरू करना सब तो में तरीका किएगा ट्राइ करो सब तो पहली चीज किया है उदे जनरल लाइन बहुत बच्चेया नों लगेगा कि सर what is the meaning of general line ता नों जो भी टॉपिक मिले आ तुसी ओदे बारे उदे एक बेक ग्राउंड दसनी दसनी है एक्जांपल जे मैं जर्नी है जिनने सुडेंट एदे जर्नी बारे बोल के उनगे जर्नी दे बारे एक बेक ग्राउंड उन्हों बोलना ही भी बोलना पोगा जे तुसी डारेक्ट वेन तो शुरू करता ता नों स्कूर है जेडा वो बिलकोल डिडक्त होएगा त्राइ करें करो जेडा भी क्यू कर्ड है ओधे बारे एक लाइन या दो लाइना ओधे पास्ट बारे ता नों पता होनी या लाजमी चाहिए दियाने सेकंड चीज़ जदो अपनों पुछ है वेन ते वेर वेन की होन दे एक टाइम है अपनों उथे जरूरी थोड़ी है कि अपनों ट्रस्ट वर्दी बनके प्रॉपर सोरी नों ट्रूली दसना होन देगा ट्राइ करो मेरी एक गल नों फॉलो करके देखियो तुसे तानों क्यूकर्ड है जड़ा शॉट टर्म चे बनना शुरू हो जुगा पच्ची तीस सेकंड दे विच्च ते दुजी गल में दसना है कि तानों नमे नमे आइडिया नों लेके आउन दिलोडने एक क्यूकर्ड जदो भी किसे प्राणे गल करनी है तो उसी लास्ट यर दी गल करके ते वेर वोन जे जरनी ते जाने ता कटो कट तानों यह पता हुआ जरनी ते के थे जा सकने है चलो पर शिमला चल देए शिमला अपने दो वर लिखे ने कि जदो मैं अपनी स्टोरी नों स्टार्ट करूँगा वी ओ मैं अपनी स्टोरी नों मोल्ड कर रहे है एक क्लू ने वी मैं अपनी स्टोरी नों पुल लूँगा नहीं ते सारे सारे बॉलेट पॉइंट ने वो बोलने बड़े लाजमी है म डेफिनिटली तानों हेल्प होजेगी लोग कदे भी ना जदो वेन है ना उते बहुता टाइम नी ए डेट एक्पूरिट याद करनी लोड़नी होंदी दूजे नमबर दे शेमला विद हूम डेड योगो तुसी सब तो पहले स्टोरी ना फोर लेंथी प्रावन देली ए न को अपने फ्रेंड्स ना गया दी पहला तुसी को भी मैं अपनी फैमिली ना प्लैन करें ऐसी उस जगाते जान दा एनिहाव मेरे फादर नों अर्जेंट वर्क हो गयते हो अमेरिका चल गे ते फिर मैं अपने फ्रेंड्स ना चला गया एक्जामीनर नों कोई मतलब नी तुस कर दे हैं होर की की कर सकते हैं अपना जर्नी ते राज ची जान दे होई एक्जाम्पल क्लेकिंग पिक्चर्स डेफिनिटल अपने करें शेमले पहुंच भी गए ते अपना होटेल बुक करें माल रोड को में शॉपिंग करें जिन्निया मर्जी तुसी चीजा ने गया अपन तुसी अपनी तरीके ना चाहिए चूठा बोलो सच्चा बोलो पर तुसी बोल के दखा हो दिसी कोल्डा स्पीकिंग स्केल ते लास्ट अपना हाउ डिडियो फील हुआ हर बार नमा फील करनी लोड नहीं हुदी जै गॉड़ फील होया ता तो नों पता होना जीना कि मैं ब दर्वी चेंज करता ता नों पांच ये क्नेक्टर दाज़ दाना तो यह हर उतो चेंज होन दो बाद उननों अपने देच मेंशन कर सकते हो डेफिनिट या देखो यह अपने ब्लू करता है एक जगा दे मैं मोरोवर बोलूंगा जदो मैं वैन दे वेर नों बोल के हट ज़ मैं than भी बोल सकता, मैं next भी बोल सकता, मैं after that भी बोल सकता, that all depends on you तो जो यह last bullet point है तो उसी last टे वुसी नों finally भी बोल सकते हो मैं हरीक बच्चे नूँ एही चीज कहूंगा बच्चे के आप आईनू प्रफॉर्म क्यों में करने हैं देखो मैं एक एड़ाक रिया करने हाई करने दूर्फॉर्म करने फंदा में बचा आदी जो इन नूँ चार जिन ने करो नोच विला लिया हरेक ने बार मैं एक दो दो पॉइंट लेकले ऐन से इकल एद रखी हूँ य जरूरी नहीं हुदा बहुत बंदय नों ड्राया देखना नहीं है ता एक बेंटी है वह आपनों दिंदाई क्यों है एक्जामिनर आपनों प्रवाइडी क्यों कर दाएगा है वो दा मतलब एही है बच्चे के सम टाइम आपा स्टोरी पॉल गे ता तुसी अराम नड़ एस नों देख सकते हूं कोई डरनी कोई कुछ नहीं है यह कोई बैंट डिड़क्शन नहीं है कि काइंटली फेक एक्सेंट नहीं बोलना रट्टा नहीं मारना ते स्टोरी नो बहुत अच्छे तरीक्यां तुसी बना साथ चलो आपा एक पर बनाके भी देखने हैं आपा किस तरीक्यां चलिए उन्हे मैं एक एमेरी जर्नी बारे गाली करूंगा जिए डी मैं बहुत एंज्वाइए कि ती वाइल इट हैपन जा इट अकड़ एक अदो हुया जा आए एंज्वाइड दिस जर्नी लास्ट येर इट वास्ट जून मन्थ आई एंड माई फेमिली वी आल प्लान्ड टू गो टू श्यम्ला मन्लब क्यों गया मैं होन एदा ती दोनारी टॉक कठें नहीं कर रहे है ते कई वर कियो हुदा कई बच्चन हुदा के सर जे बॉलेट पोइंट ने जाड़े मेक्स होगे स्टोरी बना रहे हैंगे ए जरूरी नहीं हुदा के एक नू पहला फिनिश करके दूजे एक दुजरे विच भी मणा मुटा बोल लेगा या यह दरना था है नहीं गा गल खतम असी प्लैन बनाया श्यम्ला जान दा बिकस एट आम आप ट्रेनर और आएच इन श्कूल आपका के सारे मैं ट्रेनर है श्कूल जी टीच करना आपका कैसा आपका सुरे मैं श्कूल जी went to america so uh we had a plan i made i immediately i made a call to my friends and they all agreed इत्थे तो बाद मैं इरे बार भी बोलता हुन मैं ने फर्दर मोर तो बाद की बोलने है मैं करेया की की what did do अपने च्वाइस है या जिनना मर जी तुसी तुसी मिर्च मसाला के स्टोरी नो लंबा की ची चलो furthermore me and my friends we all started our journey in the morning time at four o'clock because that the summer day that we did not want to spend much time on the road cause of the hotness of the sun on the way we listen to music and when we reached at Patella we took a breakfast we were enjoying each and everything each and every moment we were enjoying on the way we were clicking the pictures and after four hours we reached at Shimla then we booked the room and we set up our luggage there we immediately we came back from the room and we went to mall road we were really feeling happy there clicking the pictures we met different kind of foreigners there it was really amazing moment for us because that that was a snow falling जिनने आमर्जी या बदाई चलो कोई क्वेश्न नी कहींदा स्टोरी क्रीट करनी है जे तो उनों लगे नहीं मसाला काट किया महलब के स्टोरी काट की ना जिमें मर्जी आड का तो सटनों आ वी मेट वन a beggar मिल गया सी वी "'Ass of my journey tears come in my tears shed in my eyes that I cannot forget this memory till my last breath it was a red letter day for me red letter day so this was a journey which I enjoyed so I can only say one two points to this one I can use the story from the moment when I can only say one two points I can only say one two points I can only say one two points और अदरवाइस बैंट स्कोर नहीं आने सो आई हॉप कि तानों पता लगया होगे क्यों कड़नों अपा किस तरी के ना बढ़ाईद है तो प्लीज चैनल नों सब्स्राइब करके बैल आइकन जरूर प्रेस करो तानों हर इक वीडियो दे जड़ी नौटिफिकेशन है वो मिल दी रहे ताटे वालों बहुत प्यार मिल रहे है थेंक यू वर्य मुच्छ लव यू ठेक केर गड़ पार